आ, कल हम एक रिपोर्ट का जिक्र कर रहे थे, अब उस रिपोर्ट के ऑथर हमारे साथ जुड़ रहे हैं कैपिटल माइंड के अनूप विजय कुमार। उन्होंने डिटेल में आपके सामने पेश किया है डेटा आ, कि जब जब रेट एक्शन हुआ है उसके सामने भारतीय बाजार और खासतौर से Nifty ने किस तरह से रिएक्ट किया है। तो इनफैक्ट अनूप, आपके रिपोर्ट को कल भी हम रेफर कर रहे थे, 50 बेसिस पॉइंट का कट लगभग 10 दफा हुआ है पिछले तीन डेकेड्स में। एक औसतन Nifty ने किस तरह के रिटर्न दिए हैं, क्योंकि नॉर्मली हम यही देखते हैं कि वहां पर फेड क्या कर रहा है और फिर भारत में आ, आ, किस तरह का फ्लो आएगा, किस तरह का स्टांस निवेशकों का होना चाहिए इक्विटीज के प्रति।
जी, थैंक यू। सो हमारा मकसद यही था कि अगर इतिहास में देखें uh, पिछले तीस साल में फेड ने क्या किया है, रेट चेंज किया है, बढ़ाया है, घटाया है, तो Nifty ने क्या किया है। तो हमने तीस साल तक का डेटा कलेक्ट किया। फेड ने लगभग सौ बार रेट बढ़ाया या घटाया है, उसमें से पचास बार घटाया, पचास बार बढ़ाया। ये मतलब रैंडमली नहीं करता है, साइकिल्स में करते हैं। और हमने देखा कि Nifty अगले दिन क्या करता है। तो हमने शॉर्ट टर्म में देखा और लॉन्गर टर्म में भी देखा। तो शॉर्ट टर्म में ऐसा है कि जब भी जब जब रेट कम हुआ है, जैसे कि you know पच्चीस बेसिस पॉइंट या पचास बेसिस पॉइंट, जो कि सबसे ज़्यादा कॉमन है, तो Nifty टिपिकली पॉजिटिव रहा है अगले दिन और शॉर्ट टर्म में। अगर रेट बढ़ाया है जैसे कि पच्चीस या पचास बेसिस पॉइंट से, तो Nifty टिपिकली गिरता है। और ये ये लॉजिकल भी है कि अगर वॉरेन बफेट ने कहा है कि आ, कि इंटरेस्ट रेट का काम ऑलमोस्ट ग्रेविटी की तरह है ऑन एसेट प्राइसेस, कि जितना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं उतना कम एसेट प्राइसेस होते हैं, and and the other way round. तो आ, वो हमने मतलब देखा है कि वो शॉर्ट टर्म में काम करता है। आ, लेकिन अगर आप जूम आउट करें और देखें कि अगर you know nineteen ninety से अब तक बारह साइकिल रह, रह चुके हैं, जिसमें छः में फेड ने इंटरेस्ट रेट्स कम किए हैं और छः में फेड ने इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाए हैं। कभी-कभी मतलब नाइन्टी से लेके नाइन्टी फोर तक फॉर एग्जांपल पाँच परसेंट से फेड ने रेट कम किया था अठारह डिफरेंट चेंजेस के साथ। उतने में Nifty एक्चुअली तीन सौ दस परसेंट बढ़ा था। आ, लेकिन सिमिलरली अगर आप देखो, अगर दो हज़ार चार से दो हज़ार सात फेड ने रेट्स बढ़ाए थे काफ़ी सिग्निफिकेंटली, चार four point two five percent से, आ, उस उस टाइम पे भी Nifty ने पॉजिटिव रिटर्न दिया था दो सौ दो परसेंट का। तो अगर आप वैसे देखो तो ज़रूरी नहीं है कि अगर इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे हैं तो मार्केट नेगेटिव रिटर्न देगा, या फिर अगर इंटरेस्ट रेट घट रहे हैं तो मार्केट पॉजिटिव रिटर्न देगा, क्योंकि।
इंटरेस्ट रेट्स एक वेरिएबल है you know
बिल्कुल। Anoop Anup good afternoon. So sorry मैं आपको थोड़ा यहाँ पर रोक रहा हूँ, सॉरी मैं आपको थोड़ा यहाँ पर रोक रहा हूँ क्योंकि वो आपका वो जो पूरा रिपोर्ट था उसमें मुझे सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग वही दो डेटा पॉइंट्स लगे थे कि जब वो रेट कट साइकिल आई तब भी चार साल में Nifty 300 परसेंट भागा और तीन साल में जब वो rate hike cycle rate cut cycle आई, सॉरी रेट हाइक साइकिल आई तब भी Nifty दो सौ दो सौ दस परसेंट भागा। तो क्या कोई और वेरिएबल देखा आपने जो उस समय ज़्यादा स्ट्रांग रहा हो? क्या इंडिया की इकोनॉमी ग्रोथ उस समय ज़्यादा स्ट्रांग थी, अर्निंग्स ग्रोथ ज़्यादा स्ट्रांग थी उन दोनों पीरियड्स में? 91 के बाद का पीरियड तो we all know कि वो लिबरलाइजेशन के बाद का पीरियड था। आ, क्या उसमें कुछ आपको समानता दिखी वहाँ पर?
तो बेसिकली जब हमारे Nifty और कंपनीज के अर्निंग्स बढ़े हैं स्ट्रांगली एंड हमारा इन्फ्लेशन अंडर कंट्रोल रहा है, तो हमारे मार्केट ने सिग्निफिकेंटली स्ट्रॉन्ग रिटर्न्स दिए हैं। एंड अगर आप रेट्स कंपेयर करो तो इंडिया और यूएस के रेट्स में काफ़ी डिफरेंस रहा है। टिपिकली अगर आप 20 साल तक देखो तो लगभग चार परसेंट का डिफरेंस रहा है, जबकि इंडिया का rate average on an average benchmark rate छः परसेंट रहा है, जबकि Nifty जबकि US फेड का रेट ऑलमोस्ट एक या दो परसेंट रहा है। इसका सिंपल रीज़न ये है कि वहाँ का इन्फ्लेशन यहाँ से काफ़ी कम रहा है। लास्ट अगर कोविड के बाद से अगर आप देखो तो एक एक डिफरेंस ये आया है कि इन्फ्लेशन दोनों जगह पे आया है एंड उस उस रीज़न की वजह से फेड ने काफ़ी कंसिस्टेंटली रेट्स बढ़ाए हैं अप टू 5.5 परसेंट, जो कि अभी जाके वो कम करना शुरू किया है। तो अब अगर अभी अगर आप इंडिया और यूएस के रेट्स में देखो डिफरेंस तो बहुत ज़्यादा नहीं है, जस्ट अबाउट एक या डेढ़ परसेंट का, जो हिस्टोरिकली नहीं रहा है। तो सिंपल रीज़न ये है कि अगर अगर आप यूएस इन्फ्लेशन कंट्रोल में रहता है, इंडिया का इंडिया के कंपनीज अर्निंग्स स्ट्रांगली ग्रो करते हैं तो हमारा मार्केट डिलीवर करेगा। लेकिन अगर हमारे अर्निंग्स स्लो डाउन होते हैं तो वो मार्केट में भी दिखाई देगा। यही यही मेरा ओपिनियन है।
अच्छा अनूप जी, थोड़ा सा मैं आपकी जो डेटा क्रंचिंग थी उसके कुछ और महत्वपूर्ण कारकों को समझना चाहूँगा। हर रेट कट के बाद भारत में जो जिस प्रकार की आई थिंक इक्विटीज़ ने बिहेव किया है उसके इंग्रेडिएंट्स को समझना चाहेंगे। मिड कैप्स में कितना स्ट्रॉन्ग पुल बैक आया, स्मॉल कैप में कितना स्ट्रॉन्ग पुल बैक आया, या फिर स्पेशली रेट सेंसिटिव्स में कितने बड़े मूव आए इन कट्स के बाद हिस्टोरिकली?
तो जब इंटरेस्ट रेट चेंज होता है तो टिपिकली अक्रॉस द बोर्ड एक री रेटिंग या फिर एक एक चेंज होता है in in valuation large mid और स्मॉल कैप्स में। लेकिन टिपिकली जब इंटरेस्ट रेट्स बढ़ते हैं, जबकि इस और US फेड जब इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है तो इन्वेस्टर्स के बाद के पास एक अच्छा ऑप्शन होता है रिस्क फ्री रिटर्न का, जिसकी वजह से टिपिकली मिड और स्मॉल कैप्स में ज़्यादा करेक्शन होता है जब रेट बढ़ते हैं। और जब रेट्स कम होते हैं तो टिपिकली मिड और स्मॉल कैप ज़्यादा ऊपर चढ़ते हैं, बिकॉज उनकी उन, उनकी पोटेंशियल अर्निंग्स ग्रोथ ज़्यादा बढ़ जाती है, तो तो वो उनके वैल्यूएशंस में दिखाई देती है। तो रेट सेंसिटिव में तो मैं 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 ये नहीं मानता कि स्पेसिफिक सेक्टर्स ही रिएक्ट करेंगी इंटरेस्ट रेट चेंजेस में। आ, हमने टिपिकली ये देखा है कि अगर रेट कम होती है तो बैंकिंग स्टॉक्स टिपिकली ज़्यादा काम करने लगती हैं और और डिफेंसिव्स। अगर अगर रेट बढ़ती हैं तो again same thing, banking stocks decline कर दी हैं काफ़ी हद तक। आ, लेकिन आ, ये कोई एक एक सेट फॉर्मूला नहीं है। हमने ये देखा है कि अलग अलग फेजेस में different sectors, different different market caps ने अलग बिहेव किया है। तो ये बोलना ज़रा मुश्किल है क्योंकि स्टार्टिंग वैल्यूएशंस हर फेज में अलग रही हैं। तो अगर आप इंडिया को अभी देखो तो हमारे वैल्यूएशंस मिड कैप और स्मॉल कैप्स में काफ़ी एक्सपेंसिव हैं, सब सेक्टर्स में नहीं लेकिन कुछ सेक्टर्स में। तो वहाँ से फ्यूचर रिटर्न का थोड़ा पोटेंशियल आई वुड थिंक कि थोड़ा कम है। लेकिन ऐसे भी सेक्टर हैं जहाँ पे वैल्यूएशन अभी भी काफ़ी कम है। तो अगर रेट रेट कट और होते हैं और इंडिया भी अगर रेट कट करता है तो पोटेंशियल है कि कि वो सेक्टर्स शायद अच्छा करने लगे over the next six twelve months.
Okay Anoop, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और यही उम्मीद करेंगे कि अब आप थोड़ा रेगुलर हो जाएं हमारे साथ <laughs> cnbc Awaaz पर और थोड़ी और आपसे रेगुलरली कुछ टॉपिक्स पर बातचीत हो, ये उम्मीद करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आज हमारे साथ जुड़ने के लिए। चलिए एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, एक छोटा।
Thank you.